हेलो व्रिवन वेल्कम ट्रेक्ट और शुरू करते एक नहीं सवाल से आज में जो इवेंड में गया था यू टीवी के जो वी यू से स्टाट होता है यह वेंड मुझे बिल्कुल भी मजाई नहीं है हाला कि जो होगा टीवी अच्छे होगे मैंने तो चेक नहीं किया तो फैर आपको पीनिन दे रहा हो क्योंकि टाइम ही नहीं लोग टूट पड़े तो मुझे गुसने का टाइम ही नहीं मिला तो मैं वापस आगया और उसकी जगह मैंने कुछ और बना दिया तो आज की टेक्न तो आज आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आप यूटुबर है या फिर आप एक नॉर्मल सब्सक्राब़र हैं जैसी के आप नॉर्मल जोब करते एं यूटूब के अलावा तो क्या जो YouTube है वो बताइए कि हाँ मैं YouTuber हुँ और जो YouTuber नहीं यह वो बताइए मैं YouTuber नहीं हो पता चल जाएगा कि कितने लोग YouTuber है और कितने लोग नहीं है आज का target भी 45,000 likes का है और आज भी आप इसी तरीके से सपोर्ट रखिए तो पहले कबर की बात कर तो आप आप लोगों बता रहें कि iPhone X iPhone 8 और iPhone 8 Plus यह smartphone बहुत जल्दी जो वो लॉंशन वाले है और यह सारे जो smartphone से इसके दर आपको fast charging का support भी जो वो मिल रहा है अब जो भी smartphone iPhone के अलावा भी आते है market के अंदर इन सभी में भी smart fast charging का support मिलता है लेकिन सबके साथ में आपको bundle accessories मिलती है जिससे आप अपने mobile को fast charge कर सकते हैं अब यहां पर Apple लेग ऐसा catch रखा है अगर आपको आपके iPhone X, iPhone 8, iPhone 8 Plus को fast charge करना है आपको उसके लिए 5000 और ज्यादा जो देने पड इस करते हैं तो यह आप अपने iPhone X, iPhone 8, iPhone 8 Plus को fast charge कर सकते हैं 89,000 रुपिस प्लस 5000 जो इंडियन मार्किट की प्राइस उसकी बात कर रहा हूं हो गया कितना 94,000 शायद और 1,02,000 रुपिया प्लस 5000 तो हो गया 1,07,000 और iPhone 8 Plus के जो भी इसमें पात पर जोड़ तो मेरी तरफ से iPhone को तो finally यहाँ पर Asus ने अपने Zenfone 4 के smartphone जो इंडिया के अंदर launch करती है और यह जो Zenfone 4 के वाले smartphone ने यहाँ पर सिर्फी एडिशन लाँच किया Zenfone 4 Selfie और यहाँ पर दो वेरेंट मिलते हैं और एक आपको Zenfone 4 Selfie Pro करके भी एक एडिशन मिलता है यहाँ पर आप लोगो प्राइजिंग की बात करें तो 10,000 रुपी से स्टार्ट होती है एक सिंगल कैमेरा वाले वेरेंट है जो आपको फरंट में मिलता है फिर उसके बाद 15,000 र इन thi बहुता है यहाँ पर शी श टोरेज और यहाँ पर आपको सिंगल सेटी कैमेरा मिलता है 13 MP लोग को सेरी पीर फिसक्टार रुपीज का है उसको देर आपको 24 Megapixel का सेल्फी मिलता है प्लस आपको एक 8 Megapixel मिलता है यह डूल सेल्फी हो जाता है आपको 16 का आपको यहां पर आपको यहां पर स्नाप्डगन का 620 का प्रोसर मिलता है 625 का प्रोसर मिलता है और आपको 5.5 इंच की फूल एच्टी की डिस्प्लेय मिलती है 3000 इसकी बैटरी यानि कि यह जो स्मार्टफोन उन्हें लॉंच किया है अपनी प्राइजिंग के सबसे अगर हम वीवो और ओपो से कंपैड करते तो बेस्ट है या तो नॉर्मल यह अगर हम को दूसरे फोन से कंपैड करते तो यह हमें पता है कि थोड़ी से ओवर पतलब स्पाइज से कंपनी आपको नहीं पता होगा तो है मौजूत है और स्पाइज यहां पर अपना एक प्रीमियम डिजाइन वाला स्मार्टफोन लॉंच के आप स्पाइस V801 जहां पर इन्हों ने कहा है कि यह स्मार्टफोन नहीं कि अगर आप अपने हाथ में ले तो स्पाइम एट का रियर शायद फाइब का सेलफी तू टू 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 की बैटरी है और फाइज इंच के अपको एच्टी की डिस्पे मिलती है कि हम स्पीचलेस फिर से ब्रेक है और आइफून के लिए यह नहीं अगर आपको पता हो तो को यह स्मार्टफोन इंडिया के इंदर 20,000 रुपे में जो वह लॉंच किया गया था जिसके इंदर आपको 16 मेगा पिसल का सेलफी मिलता है आपको अच्छी का सी बैटरी मिलती 4000 के उपर लेकिन यहां पे यह जो स्मार्टफोन है इसके दर आपको लियो का पी 10 का प्रोसर मिलता है जो 20,000 रुपे में लॉंच किया गया था अब यहां पे आपको 3,000 रुपे का डिसकाउंट मिल रहा है अब भी आपको 17,000 रुपे म और गूगल पिक्सल एकसल टू मैं को यह नाम तोजीब लगता है गूगल पिक्सल टू पिक्सल एकसल टू यह जो स्मार्टफोन ने बताहिए रहे कि October 4 को यहां पर यहां पर लॉंच हो सकते हैं अब यह दोनों जो स्मार्टफोन ने इसके अदर एक जोगा वोग और प्लस यहाँ पे bezel-less display भी जो Google XL2 के अंदर जो देखने को मिल सकती है बहुत rumors और leaked इससे related आ रहे थी देख लेते कि Google इसको कब launch करता है और finally इसकी pricing यहाँ पे जो वो क्या होती है और साथ में आप गूगल की तरफ से एक और ख़बर आठे है आप तेस का मतलब यह है कि fast यानि कि यह application कुछ ज्यादा ही fast होगा और बहुत ही जल्दी जल्दी नहीं जल्दी आप अपने on-do go जो पेमेंट वगरा जो वो कर सकते है तो Google टेस इंडिया के अंदर बहुत जल्दी जो वो launch होने वाला है और Google भी इसकी गाड़ी पे चड़ चुका है जापे काफी सारी companies भी हमें जो वो इस तरीके के payment feature दे रही है देख लेते कि यह कितना जल्दी जो वो आता है तो Nokia की तरफ से cover आ रही है जी हाँ, Nokia की तरफ से फिर से cover आ रही है बताया दर है कि Nokia 2 अब जो वो FCC certification पे जो वो leaked हो कि आया और बताया दर है कि Nokia का एक जो ऐसा variant आएगा जिसके अदर आपको 4000 image की जो वो battery देखने को मिलेगी अब ये बाट ठीक है अच्छी बात है एक budget category का 4G voltage smartphone होगा जिसके अंदर रूमर्ड है कि snapdragon का 210 का प्रोसर होगा तो क्या करें कि 210 का यार बहुत ही मतलब at least 425 भी दे लिए तो तो अच्छी बात हो तो Snapdragon 210 निकल चुका हो जमाने के अंदर और साथ में Nokia 9 की बात करें तो Nokia 9 भी कुछ ऐसे ही आएगा dual-rail cameras के साथ में सेम Nokia 8 जिसा होगा लेकिन इस बार हमें bezel-less display, infinity type display वाला जो वो कुछ feature देखने को मिलेगा तो पहले ही दे रहे थे Nokia 8 में इतनी महनत करने की ज़रूद क्या थी तो देख लेतें कि Nokia के smart phones हमारे लिए फिर से क्या लेकिया आते है फिर से iPhone के लिए अगर आप Swift की keyboard यूज करते है Swift की अगर आपको नहीं पता है तो यह भी एक keyboard application है जो recently यहाँ पर Microsoft ने इसको acquired का लिया था तो यहाँ पर Swift की keyboard के अदर आप GIF का support आ चुका है यानि कि GIF जो वो Bink powered होगा अब आप यहाँ पर keyboard के अदर एक GIF का tab मिलेगा जब आप क्लिक करेंगे तो आपको Bing app जो हो ब्राउजर उपन होता है उसके अंदर ही आपको जो सारे के सारे GIF images मिलते है और डारेक्ली आप keyboard के जरीए ही GIF images बगेरा जो वो send कर सकते हैं आपको यहाँ पर को third party application श्रॉल करने की जरूरत नहीं परती है तो shift keyboard अगर आप नहीं यूज करते हैं तो आप यूज करिए काफी अच्छा है लेकिन बहुत ही lag बगरा भी होता है कभी-कभी आपका फोन अगर आप यूज करते हैं तो जल्दी से चाहिए और इसको जब अपडेट कर लिजे वे बहुत पकारों में जानता हूं लेकि एक बार सिर्फ एक बार एक बार आइफोन के लिए है